Hello friends, welcome back to my channel. तो फ्रेंड्स, आज हम बात करेंगे एक और नई वैकेंसी के बारे में। और ये जो वैकेंसी है आपका NLC India Limited की तरफ से निकल के आ रहा है। जैसा कि आपको पता है कि NLC India Limited जो कि मिनिस्ट्री ऑफ कोल के अंतर्गत आता है, उसके तरफ से यहाँ पे ऑनलाइन एप्लीकेशन यहाँ पे मांगा गया है। और मैं आपको वीडियो शुरू होने के पहले बता दूँ कि ये जो वैकेंसी है आपकी अप्रेंटिसशिप के लिए निकल के आ रहा है, जिसमें आपको एक साल का अप्रेंटिसशिप ट्रेनिंग यहाँ पे दिया जाएगा। तो आइए बात करते हैं इसी के बारे में कंप्लीट इन्फॉर्मेशन। अगर आप अप्रेंटिसशिप करना चाहते हैं तो आपके लिए यहाँ पे अच्छा मौका है। स्टाइपेंड की राशि भी यहाँ पे अच्छी खासी यहाँ पे रखा गया है। तो आइए जान लेते हैं इसी के बारे में कंप्लीट इन्फॉर्मेशन। तो फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं इसका ऑफिशियल नोटिफिकेशन है जो कि इसमें NLC की तरफ से यहाँ पे जारी किया गया है। और इसमें आप देख सकते हैं कि जो भी इसमें ग्रेजुएट और डिप्लोमा के कैंडिडेट है उसमें अप्लाई कर सकते हैं। अगर आपने ग्रेजुएट और डिप्लोमा इन इंजीनियरिंग किया है तो आप अप्लाई कर सकते हैं। और जो भी यहाँ पे तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश, Telangana, Kerala, Karnataka and Union Territory of Puducherry और लक्षद्वीप से यहाँ पे है तो उनके लिए यहाँ पे अच्छा मौका है। और यहाँ पे पासिंग ईयर भी यहाँ पे दे दिया गया है। अगर आप 2017, 18, 19 और 20 में अगर आप पास आउट है तो ही आप अप्लाई कर सकते हैं। 2017 के पहले वाले कैंडिडेट इसमें अप्लाई नहीं कर सकते हैं, इस बात का आप बिल्कुल भी ध्यान रखिएगा। अब ये बात कर लेते हैं यहाँ पे कितनी पोस्ट है, कौन से ब्रांच इसमें एलिजिबल है और कितना आपको स्टाइपेंड यहाँ पे प्रोवाइड किया जाएगा। तो फ्रेंड आप देख सकते हैं, सबसे पहले हम बात कर लेते हैं यहाँ पे ग्रेजुएट अप्रेंटिस के लिए। तो इसमें जो ग्रेजुएट अप्रेंटिस में जो यहाँ पे ब्रांच एलिजिबल है, पहला जो इसमें दिया गया है इलेक्ट्रिकल एंड इलेक्ट्रॉनिक्स इंजीनियरिंग, जिसमें 70 आपकी सीट यहाँ पे दिया गया है। दूसरा आपका इलेक्ट्रॉनिक्स एंड कम्युनिकेशन में आपका 10 है। इंस्ट्रूमेंटेशन इंजीनियरिंग में आपको यहाँ पे इसमें भी 10 सीट दिया गया है। सिविल इंजीनियरिंग में 35 है, मैकेनिकल में आपका 75 सीट दिया गया है 75, और आपका कंप्यूटर साइंस एंड इंजीनियरिंग में आपका 20, केमिकल इंजीनियरिंग में 10 और माइनिंग में भी आपका यहाँ पे 20 सीट दिया गया है। यानी कि 250 सीटों पर आपकी वैकेंसी अप्रेंटिसशिप के लिए निकल के आ रहा है, केवल यहाँ पे ग्रेजुएट अप्रेंटिस के लिए। अभी हम बात करेंगे टेक्नीशियन अप्रेंटिस, इसमें डिप्लोमा वाले कैंडिडेट इसमें एलिजिबल है। तो सीट भी यहाँ पे अच्छा खासा दिया गया है। स्टाइपेंड आप यहाँ पे देख लीजिए, ग्रेजुएट अप्रेंटिस के लिए पंद्रह हज़ार अट्ठाईस रुपये आपको यहाँ पे मंथली स्टाइपेंड आपको प्रोवाइड किया जाएगा। एक साल का आपका ट्रेनिंग पीरियड रहने वाला है। तो फ्रेंड ये थी यहाँ पे डिटेल ग्रेजुएट अप्रेंटिस के लिए। अब ये बात कर लेते हैं हम जो भी यहाँ पे डिप्लोमा वाले कैंडिडेट है, जो ये जिन्हें आप टेक्नीशियन अप्रेंटिस बोलते हैं, तो उनमें जो ब्रांच यहाँ पे एलिजिबल है वो आपका यहाँ पे इलेक्ट्रिकल एंड इलेक्ट्रॉनिक्स इंजीनियरिंग, उसमें आपको 85 सीट यहाँ पे दिया गया है। इलेक्ट्रॉनिक्स एंड कम्युनिकेशन में 10 है, इंस्ट्रूमेंटेशन में यहाँ इसमें भी 10 दिया गया है। सिविल इंजीनियरिंग में 35 है, मैकेनिकल में 90 सीट यहाँ पे है, कंप्यूटर साइंस एंड इंजीनियरिंग में 25, माइनिंग में 30 और फार्मासिस्ट में आपका 15 सीट यहाँ पे दिया गया है। तो इस तरह से आपका 300 यहाँ पे वैकेंसी आपकी निकाला गया है टेक्नीशियन डिप्लोमा अप्रेंटिस के लिए। इसमें जो आपको स्टाइपेंड यहाँ पे प्रोवाइड किया जाएगा वो आपको बारह हज़ार पाँच सौ चौबीस रुपये आपको पर मंथ यहाँ पे दिया जाएगा फॉर डिप्लोमा अप्रेंटिस के लिए। एक साल का इसमें भी आपका ट्रेनिंग पीरियड रहने वाला है। ये बात कर लेते हैं यहाँ पे इसकी एजुकेशनल क्वालिफिकेशन के बारे में। तो यहाँ पे देख लीजिए, सबसे पहले यहाँ पे ग्रेजुएट अप्रेंटिस के लिए बात करें तो इसमें आपका यहाँ पे डिग्री होना चाहिए यहाँ पे इंजीनियरिंग में जो भी आपका यहाँ पे ब्रांच है उसमें। और वहीं अगर बात करें डिप्लोमा अप्रेंटिस में तो इसमें भी आपका डिप्लोमा इन इंजीनियरिंग होना चाहिए जो भी आपका यहाँ पे रिस्पेक्टिव ब्रांच दिया गया है उसमें। उसके बाद अगर बात करें यहाँ पे एज लिमिट का, तो एज लिमिट यहाँ पे जो भी आपका अप्रेंटिसशिप का रूल है उसके अनुसार से आपको यहाँ पे एज लिमिट यहाँ पे दिया गया है। वहीं अगर बात करें यहाँ पे आपको कि यहाँ पे मिनिमम फिजिकल स्टैंडर्ड, तो इसमें भी आपका जो अप्रेंटिसशिप एक्ट में जो भी दिया गया है वो आपको यहाँ पे फॉलो किया जाएगा। ड्यूरेशन ऑफ ट्रेनिंग में आप देख लीजिए यहाँ पे वन ईयर का आपका ट्रेनिंग रहने वाला है, यानी कि बारह महीने का आपका यहाँ पे ट्रेनिंग पीरियड रहेगा। और इसमें एक बात बताया गया है कि अगर आपके पास यहाँ पे जो भी कैंडिडेट यहाँ पे अगर आप कोई अप्रेंटिसशिप कर रहे हैं या आपने अप्रेंटिसशिप कर लिया है या आपके पास यहाँ पे एक साल या उससे अधिक का यहाँ पे एक्सपीरियंस है तो नॉट एलिजिबल टू अप्लाई, आप इसे अप्लाई नहीं कर सकते हैं, आप इस, इसके लिए एलिजिबल नहीं है। तो आप यहाँ पे इस बात का ध्यान रखिएगा। सिलेक्शन प्रोसेस यहाँ पे किस प्रकार से होने वाला है, तो अब ये बात कर लेते हैं यहाँ पे किस प्रकार से आपका सिलेक्शन यहाँ पे होने वाला है। तो यहाँ पे जो भी आपका यहाँ पे board of apprenticeship training southern region आपका यहाँ पे है। सबसे पहले तो आपको यहाँ पे जो भी आप ऑनलाइन एप्लीकेशन यहाँ पे आप पे करेंगे उसमें से आपको शॉर्ट लिस्टेड किया जाएगा और शॉर्ट लिस्टेड यहाँ पे परसेंटेज ऑफ मार्क्स के आधार पे किया जाएगा। जो भी आपका यहाँ पे क्वालिफिकेशन होगा, जो भी जो भी आपका डिसिप्लिन में, उसके आधार पर आपको यहाँ पे शॉर्ट लिस्टेड किया जाएगा। यानी कि यहाँ पे बिल्कुल यहाँ पे मेरिट बेस पे आपका सिलेक्शन होने वाला है, किसी प्रकार का आप आपका एग्जाम यहाँ पे नहीं होने वाला है। और जो भी कैंडिडेट यहाँ पे शॉर्ट लिस्टेड होंगे उनको यहाँ पे जो भी आपका रजिस्टर्ड मेल होगा, मेल आईडी के जरिए आपको यहाँ पे सूचना दिया जाएगा और उसके बाद आपको यहाँ पे सर्टिफिकेट वेरिफिकेशन के लिए आपको यहाँ पे बुलाया जाएगा। तो ये ये तो इस तरह से आपका सिलेक्शन प्रोसेस यहाँ पे होने वाला है। आपका जो भी मार्क्स होगा, जो भी डिसिप्लिन में, उसके आधार पे आपको यहाँ पे सिलेक्शन होने वाला है और उसके बाद आपको मेल के जरिए सूचना दिया जाएगा और उसके बाद आपको सर्टिफिकेट वेरिफिकेशन के लिए आपको बुलाया जाएगा। तो किसी प्रकार का यहाँ पे आपका एग्जाम नहीं होने वाला है। कैसे आपको अप्लाई करना है, तो अप्लाई करने के लिए जैसा कि आपको पता है कि जो भी अप्रेंटिसशिप की वैकेंसी निकलता है, सबसे पहले आपको W W dot M H R D N T S dot G O V dot in पर आपको अपना रजिस्ट्रेशन कंप्लीट करना होता है। उसके बाद से ही आप किसी अप्रेंटिस के लिए अप्लाई कर यहाँ पे कर सकते हैं। उसके बाद आप जब आप यहाँ पर रजिस्ट्रेशन कर लेंगे, वहाँ से आपको एक रजिस्ट्रेशन नंबर भी आपको दिया जाता है, इनरोलमेंट नंबर आपको दिया जाता है। तो यहाँ पे दो तरह के कैंडिडेट है। जो कैंडिडेट यहाँ पे अपना रजिस्ट्रेशन कंप्लीट कर लिए हैं उनके लिए तो यहाँ पे आप देख लीजिए वो, वो यहाँ पे लॉगिन करेंगे डायरेक्ट, और लॉगिन करने के बाद इस्टेब्लिशमेंट रिक्वेस्ट में जाएंगे और वह फाइंड इस्टेब्लिशमेंट में अगर आपने रिज्यूम अपलोड नहीं किया तो पहले अपना रिज्यूम अपलोड करेंगे। उसके बाद इस्टेब्लिशमेंट नेम में आप सर्च करेंगे NLC India Limited और सर्च करने के बाद नीचे आपको अप्लाई करने का ऑप्शन आपको आ जाएगा।
दूसरे कैंडिडेट जो कि अपना एम एच आर डी पर अपना रजिस्ट्रेशन नहीं किए हैं तो सबसे पहले तो अपना जाकर W W dot M H R D N A T S dot G O V dot in पर अपना रजिस्ट्रेशन यहाँ पे कंप्लीट करें। और यहाँ पर रजिस्ट्रेशन जब आप कंप्लीट कर लेंगे तो आप अपना यहाँ पर रजिस्ट्रेशन कंप्लीट कर लेंगे तो उसके बाद से आपका यहाँ पे जो भी आपने यहाँ पर रजिस्ट्रेशन किया होगा वो आपका अप्रूव्ड होगा। और अप्रूव्ड होने के बाद आपका यहाँ पे जो भी मेनू है वो सब चीज़ें आपको यहाँ पे दिखने लगेगी। आप उसके बाद लॉगिन करके उसके बाद इस्टेब्लिशमेंट रिक्वेस्ट में जाके फाइंड इस्टेब्लिशमेंट में जाके आप यहाँ पे सर्च करके NLC India Limited और आप भी यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। तो जो भी कैंडिडेट यहाँ पर रजिस्ट्रेशन नहीं किए हैं तो पहले जाकर अपना यहाँ पे रजिस्ट्रेशन कंप्लीट कर लें। और कैसे रजिस्ट्रेशन करना है अगर आपको नहीं पता है तो आप comment बॉक्स में जाके पूछ सकते हैं, मैं अगला वीडियो आपको इस पर बना दूंगा। तो यहाँ पर ट्रेवल यहाँ पे एक्सपेंसेस आपको किसी प्रकार का ट्रेवल यहाँ पे एक्सपेंसेस यहाँ पे नहीं दिया जाएगा सर्टिफिकेट वेरिफिकेशन के दौरान। और उसके बाद यहाँ पे किसी प्रकार का बोर्डिंग या लोडिंग भी आपको यहाँ पे एक्सपेंसेस यहाँ पे कोई प्रोवाइड नहीं किया जाएगा। अब ये बात कर लेते हैं यहाँ पे इंपॉर्टेंट डेट के बारे में। तो इंपॉर्टेंट डेट आप देख लीजिए कि ऑनलाइन एप्लीकेशन यहाँ पे पंद्रह दस दो हज़ार बीस से यहाँ पे आपका शुरू होगा और उसके बाद से ये आप अप्लाई कर सकते हैं। Last date for enrolling N A T S portal पे, तो ये तीन ग्यारह दो हज़ार बीस तक आप अपना इनरोलमेंट कर सकते हैं और आप अप्लाई कर सकते हैं N L, N L C India Limited में, वो आप दस ग्यारह दो हज़ार बीस तक कर सकते हैं। और जो आपका शॉर्ट लिस्टेड कैंडिडेट का जो लिस्ट आपका आएगा वो सोलह तारीख को आपको डिक्लेयर कर दिया जाए, यहाँ पे कर दिया जाएगा। और उसके बाद आपको यहाँ पे सर्टिफिकेट वेरिफिकेशन के लिए जो भी कैंडिडेट यहाँ पे शॉर्ट लिस्टेड होंगे मेरिट के आधार पे, तो उन, उनको यहाँ पे तेईस ग्यारह दो हज़ार बीस को यहाँ पे अपना सर्टिफिकेट वेरिफिकेशन के लिए यहाँ पे जाना होगा। तो ये सब चीज़ें हैं जो कि यहाँ पे आपको बताया गया है। तो अगर आप अप्रेंटिसशिप करने में यहाँ पे इंटरेस्टेड हैं तो आप इस फॉर्म को आप भर सकते हैं। बाकी मैं इस विज्ञापन का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, आप वहां से जाकर डाउनलोड आप कर सकते हैं। और उसके अलावा जो भी इंपॉर्टेंट लिंक होगा आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो फ्रेंड आपको वीडियो कैसी लगी, वीडियो को लाइक आप जरूर कर दें, साथ में चैनल पर नए हैं तो चैनल को SCBRIBE करके बेल आइकन आप जरूर प्रेस कर ले ताकि इससे जुड़ी जो भी अपडेट है आपको इस चैनल पर मिलते रहे हैं। साथ में जो भी नई वैकेंसी यहाँ पे निकल के आती है, चाहे यहाँ पे अप्रेंटिसशिप के रिगार्डिंग हो, चाहे आपकी परमानेंट वैकेंसी हो, डिप्लोमा डिग्री आईटीआई या टेंथ ट्वेल्थ जो भी ग्रेजुएट कैंडिडेट, उनके लिए वैकेंसी से जुड़ी जानकारी इस चैनल पर मिलते रहती हैं। तो फ्रेंड मिलते हैं फिर एक नई अपडेट के साथ। Thanks for watching.